Hello everyone, welcome to study by Sandeep. Study by Sandeep के इस वीडियो में फ्रेंड्स एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बात करेंगे caste certificate के रजिस्ट्रेशन के बारे में। तो आपका जो caste certificate है हरियाणा का, वो कैसे अप्लाई कर सकते हैं आप, और आपका caste certificate अब परिवार पहचान पत्र से लिंक किया जाएगा, यानी कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो फैमिली आईडी से लिंक किया जाएगा और इसे आप घर बैठे अपना ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, पटवारी पर जाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, प्रदेश में जाति प्रमाण पत्र की लगभग सभी सरकारी स्कीम आदि में ज़रूरत होती है, जिसको बनवाने के लिए नंबरदार पटवारी के पास जाना पड़ता है। लेकिन अब हरियाणा सरकार ने परिवार पहचान पत्र के साथ जाति प्रमाण पत्र को जोड़ने का फैसला किया है, जिसके संबंध में विभाग द्वारा गाइडलाइन भी जारी कर दी गई है। तो देखिए, जिसके अनुसार आम आदमी अपना जन्म जन्म प्रमाण पत्र ऑनलाइन ही अपने आप या फिर कॉमन सर्विस सेंटर सीएससी के द्वारा अप्लाई कर सकता है और ऑनलाइन निकलवा सकता है। तो देखिए, परिवार पहचान पत्र से जुड़ेगा आपका जाति प्रमाण पत्र, नंबरदार पटवारी के नहीं काटने होंगे चक्कर। तो हरियाणा सरकार के द्वारा एक ये बहुत ही सराहनीय कदम उठाया गया है, तो जिससे कि स्टूडेंट्स को बार बार पटवारी नंबरदार के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे और टाइम भी बहुत ज़्यादा लग जाता था उसमें। तो देखिए, अब आपका ऑनलाइन कर दिया गया है। सरल पोर्टल पर करना होगा आवेदन, ऑनलाइन ही मिलेगा आपका प्रमाण पत्र। तो देखिए, प्रदेश में जाति प्रमाण पत्र को परिवार पहचान पत्र से जोड़ा जाएगा, इसे लेकर गाइडलाइन जारी कर दी गई है। अब तहसीलदार नहीं बल्कि एडीसी यह प्रमाण पत्र जारी करेंगे। तो देखिए, पहले इसको आपका तहसीलदार जारी करता था, लेकिन अब ज़िले का एडीसी आपका प्रमाण पत्र जारी करेगा। आवेदनकर्ता की वेरिफिकेशन किस स्तर का अधिकारी करेगा, यह अभी citizen resource information department SOP जारी करेगा। तो हालांकि कर्मचारी व उसके बच्चों के सर्टिफिकेट के लिए डाटा कर्मचारी के ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम से वेरीफाई कर लिया जाएगा। आम लोगों को अब जाति प्रमाण पत्र के लिए न तो नंबरदार व न पटवारी और न ही तहसीलदार में चक्कर काटने होंगे। तो सिर्फ अपने परिवार पहचान नंबर के जरिए सरल पोर्टल पर आवेदन करना होगा और ऑनलाइन ही उसे जाति प्रमाण पत्र मिल जाएगा। तो देखिए, क्रीमी लेयर वालों का इकतीस मार्च तक मान्य होगा प्रमाण पत्र।
पिछड़ा वर्ग के जाति प्रमाण पत्र बनाते वक्त आय भी देखी जाएगी। आय वही मान्य होगी जो पीपीपी में दर्ज होगी। आय इसलिए देखी जाएगी कि यदि कोई क्रीमी लेयर में आता है तो उसका सर्टिफिकेट हर साल की 31 मार्च तक मान्य होगा। यानी कि आपका जो क्रीमी लेयर कैंडिडेट हैं, जो क्रीमी लेयर कैंडिडेट हैं, उनका सर्टिफिकेट एक साल के लिए ही वैलिड होगा। एक साल के बाद उनको दोबारा से उस फॉर्म के को अप्लाई करना होगा अपने सर्टिफिकेट के लिए, तो प्रमाण पत्र अमान्य हो जाएगा, वह सरकारी योजनाओं का फ़ायदा भी नहीं ले पाएगा। जो क्रीमी लेयर में नहीं आता उसका प्रमाण पत्र जीवन भर मान्य होगा। यानी कि जो भी कैंडिडेट नॉन क्रीमी लेयर के अंदर आते हैं उनका प्रमाण पत्र एक बार इश्यू होने के बाद वो लाइफ टाइम तक वैलिड रहेगा, तो आगे उन्हें कभी भी बनवाने की ज़रूरत नहीं रहेगी, तो उनका लाइफ टाइम वैलिड रहेगा। लेकिन जो क्रीमी लेयर कैंडिडेट हैं, क्रीमी लेयर कैंडिडेट हर साल अपना सर्टिफिकेट दोबारा से बनवाएंगे। तो एक बहुत ही सराहनीय कदम है सरकार के द्वारा। तो देखिए, अब तहसीलदार नहीं बल्कि एडीसी प्रमाण पत्र जारी करेगा। आवेदन करने वाली की वेरिफिकेशन किस स्तर का अधिकारी करेगा यह भी एसओपी द्वारा बताया जाएगा। हालांकि कर्मचारी और उसके बच्चों का caste certificate के लिए data verification human resource management system द्वारा लिया जाएगा। तो देखिए, हमने बात कर ली कि क्रीमी लेयर वालों का caste certificate 31 मार्च तक ही वैलिड होगा। तो देखिए, इसके लिए आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आपको हरियाणा में लगभग सभी कॉम ऑनलाइन ही होते हैं, जिसके लिए सरल आईडी और सीएससी आईडी की ज़रूरत होती है। तो इसके लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं? सबसे पहले आपको saral haryana dot government dot in portal पर जाना होगा। वहाँ पर लॉगिन करने के बाद मेन्यू बार में अप्लाई सर्विस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद फिर व्यू ऑल सर्विस पर क्लिक करें, तो जिसके बाद सर्च ऑप्शन में caste certificate सर्च करने के बाद आप अप्लाई लिंक पर ओके कर सकते हैं। फैमिली आईडी का नंबर डालने के बाद रजिस्टर्ड नंबर पर ओटीपी आएगा, तो वो आपको वहाँ पर फिल करना होगा। जिसके बाद जाति प्रमाण पत्र आवेदन फॉर्म भरने के बाद आप उसको सबमिट कर सकते हैं और प्रिंट ज़रूर ले लें। तो प्रिंट लेने के बाद आप यहाँ पर अपना उस फ्यूचर रेफरेंस के लिए अपने प्रिंट को रख सकते हैं। तो ऐसे ही आपका जो ऑनलाइन caste certificate है वो इशू हो जाएगा। तो देखिए, आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही गुड न्यूज़ निकल कर आई है कि आपको अब अपने caste certificate के लिए सरपंच, पटवारी, तहसीलदार के चक्कर नहीं काटने होंगे। तो आप यहाँ पर अपना ऑनलाइन caste certificate बनवा सकते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये एक इन्फॉर्मेशन थी जो आप सबसे शेयर करनी थी। आई होप वीडियो आप सबको पसंद आई होगी। तो वीडियो को ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक।